दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, जो भी व्यक्ति अपने घर में यह तीन सब्जियां खाता है, उसके घर में धन दौलत की बरसात होती है, उसका शरीर हीरा बन जाता है। यह तीन सब्जी खाने वाले व्यक्ति के खून में सोना निकलता है, साफ और पवित्र और स्वच्छ खून होता है। यह तीन सब्जी खाने के बाद जो शरीर में इससे खून बनता है, वो उसके लिए स्वयं अमृत बन जाता है। करोड़ों लोग अनजान हैं, इस जानकारी से आप इसका लाभ जरूर उठाएं। दोस्तों, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने का कोई भी चार्ज और पैसा नहीं लगता। दोस्तों, धरती पर जितने प्रकार के भी खाद्य पदार्थ पाए जाते हैं, वो सिर्फ प्राणियों की भूख को शांत करने का ही काम नहीं करते हैं, बल्कि किसी ना किसी तरीके से हर व्यक्ति के लिए फायदेमंद जरूर साबित होते हैं। परमात्मा ने हर प्रकार के फल, फूल, सब्जी को धरती पर उगाया है और लोगों को सिर्फ इन सब्जियों में कुछ ही सब्जियां पसंद आती हैं, जिससे वो अपनी भूख को मिटाने का काम करते हैं। परंतु भगवान के दिए हुए हर फल सब्जियों को अगर आप ग्रहण करते हैं तो आपके शरीर में कभी भी किसी भी तरीके की शारीरिक कमजोरी नहीं होगी, प्रोटीन की कमी नहीं होगी एवं आपका शरीर हमेशा हंसता खेलता फूलता रहेगा। दोस्तों, Vastu Shastra के फल एवं सब्जी ज्ञान में साफ साफ लिखा गया है, जिसके अंतर्गत अगर आप हफ्ते में सिर्फ उन सब्जियों का सेवन कर लेते हैं जिसके बारे में आपको इस वीडियो में पता चलने जा रहा है, तो आपके जीवन में कभी भी आपको धन की कमी नहीं होगी। धन का आवागमन आपके जीवन में बहुत तेजी से शुरू हो जाएगा एवं आपके शरीर में भी कभी आपको प्रोटीन की और विटामिन की कमी देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों, आज आपको हम वनस्पति ज्ञान एवं Vastu Shastra के हिसाब से उन सब्जियों के बारे में बताएंगे जिससे आपको मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा, भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद मिलेगा और भोलेनाथ बाबा जी का आशीर्वाद मिलेगा। सबसे पहले आप कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिख दें, ताकि आपके ऊपर जो भी परेशानी आने वाली हो या कोई भी कष्ट आने वाला हो, वो अपना रास्ता आपको देखकर बदल लें। दोस्तों, सबसे पहले तो एक लाइक जरूर कर दें, क्योंकि लाइक करने का कोई भी पैसा नहीं लगता। अगर आप भगवान शिव से बहुत प्यार करते हैं या भगवान कृष्ण से करते हैं तो एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, वैसे तो सब्जियों का सेवन हर कोई अपने जीवन में प्रतिदिन करता ही करता है। सब्जियों में जो पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं वो आपके शरीर की प्रोटीन की कमी को पूरा कर देते हैं, शरीर के हर रोगों को खत्म भी कर देते हैं। लेकिन देखा गया है आमतौर पर लोग टमाटर, प्याज, गोभी इन सभी का सेवन करते हैं, जिनसे बस कुछ ही प्रोटीन की पूर्ति आपके शरीर की हो पाती है। परंतु जिन सब्जियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, उन सब्जियों के बारे में साफ-साफ वनस्पति ज्ञान में लिखा हुआ है। अगर आप इन सब्जियों का सेवन करते हैं, एक तरफ आपको आयुर्वेदिक फायदा मिलेगा, जैसे आपके शरीर की प्रोटीन, विटामिन, आयरन की कमी पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, आपका शरीर बहुत ज्यादा हष्ट-पुष्ट हो जाएगा, आपको रोगों से भी छुट्टी मिलेगी। दूसरी तरफ इनके तांत्रिक ज्ञान ऐसे कहते हैं।
अगर इन सब्जियों का आप सेवन सिर्फ हफ्ते में एक बार भी कर लेते हैं, आपको मां लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा। मतलब अगर आप लोग कर्ज में डूबे हुए हैं, धन आना घर में कम हो गया है, घर की बरकत नहीं हो पा रही है, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से इन तीनों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। मतलब गरीबी, दरिद्रता, परेशानी ये आपका पीछा छोड़ देगी और आपके जीवन में आपको रुपए की कमी कभी नहीं होगी। रुपए आपके पास खींचा हुआ चला आएगा, आपके व्यापार में वृद्धि होगी और भी कई आशीर्वाद मां लक्ष्मी की तरफ से मिलेंगे। अगर आपका शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है तो वो भगवान विष्णु के आशीर्वाद से आपके पीछे से हट जाएगा। दोस्तों, और अगर भगवान भोलेनाथ ने आपके ऊपर हाथ रख दिया तो किसी ने आपके ऊपर कितना ही बड़ा काला जादू करवा रखा है, वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। दोस्तों, जिन सब्जियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, उन सब्जियों में बस आपको यह ध्यान रखना है कि हफ्ते में उन्हीं दिन इनका सेवन करें जिस दिन का आपको इस वीडियो में पता चलेगा। इसलिए हम बार बार आपसे कह रहे हैं, इस वीडियो को आधा अधूरा मत देखिएगा, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा लटकती तलवार की तरह ही होता है। कृपया करके वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपके जीवन से सारी परेशानियां दूर चली जाएं। तो वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, जिन सब्जियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, उनमें सबसे पहली सब्जी का नाम है शकरकंद की सब्जी। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने, शकरकंद की जो सब्जी होती है, शकरकंद खाने से इम्यूनिटी मजबूत बनती है। शकरकंद में मौजूद calcium, magnesium, phosphorus, potassium, thiamine और कैरोटेनॉइड्स हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। शकरकंद कोशिकाओं को नष्ट होने से भी बचाता है। खून की रफ्तार दस गुना तेज बना देता है। गाड़ी से भी, प्लेन की रफ्तार से भी तेज शरीर में रग रग में दौड़ने लगता है। दोस्तों, अगर आपने शकरकंद की सब्जी नियमित रूप से सिर्फ हफ्ते में एक दिन लेना शुरू कर दिया तो एक तरफ आपके ग्रह बहुत ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, दरिद्रता आपके ऊपर से हट जाएगी एवं आपको बता दें, मां लक्ष्मी का आपको आशीर्वाद भी मिलेगा, क्योंकि शकरकंद की जो सब्जी की जड़ होती है उसमें मां लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलता है। उसमें मां लक्ष्मी का भी वास माना गया है। वैसे तो ज्यादातर लोगों को यह बात नहीं पता होगी, परंतु वनस्पति ज्ञान के अध्याय नंबर 21 में साफ साफ कहा गया है, जिस व्यक्ति ने भी हफ्ते में सिर्फ एक दिन शकरकंद की सब्जी बना ली तो उसके ऊपर से गरीबी, दरिद्रता अपना वास छोड़ देती है। वह हर तरीके की परेशानी से लड़ने में सक्षम हो जाता है। दोस्तों, हमारी जानकारी के हिसाब से ज्यादातर जो लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे वो शकरकंद की सब्जी खाते ही नहीं होंगे। तो दोस्तों, अगर आप हफ्ते में सिर्फ एक दिन, मात्र एक दिन, मतलब शुक्रवार के दिन शकरकंद की सब्जी खाते हैं तो आपके शरीर को भरपूर मात्रा में प्रोटीन मिलेगा, विटामिन मिलेंगे और दूसरी तरफ आपको मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा। हो सके तो शुक्रवार के दिन ही शकरकंद की सब्जी को खाइएगा, हो सके तो शाम के वक्त खाइएगा।
माना जाता है शकरकंद की जो सब्जी शुक्रवार को खाते हैं उनके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। अगर आपको नहीं पता तो बता दे, शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी का दिन होता है। दोस्तों, दूसरी सब्जी के बारे में हम जो आपको बताने जा रहे हैं बहुत ध्यान से सुनिएगा, वह है कद्दू की सब्जी। कद्दू की सब्जी विज्ञान की भाषा में सबसे पौष्टिक सब्जियों में गिनी जाती है। देवी देवताओं को इस सब्जी का ही भोग ज्यादातर लगाया जाता है। अक्सर अपने तीर्थ यात्राओं पर भंडारा आदि में जरूर खाई होगी। इसको गंगा फल भी कहा जाता है। ज्यादातर यह फल रेतीले स्थान पर उगता है। इसे कच्चा और पक्का दोनों अवस्था में बनाया जा सकता है। देवी देवताओं का सबसे प्रिय फल माना जाता है गंगा फल। इसके अंदर प्रोटीन पौष्टिक आहार भर भर के होते हैं। आयुर्वेदिक के जानकारों का भी यह मानना है कि हफ्ते में एक दिन कद्दू की सब्जी का सेवन करने से कई प्रकार के रोग भी ठीक हो जाते हैं। शरीर की कई प्रकार के प्रोटीन की कमी को पूरी कर देता है। कद्दू की सब्जी वनस्पति शास्त्र के अध्याय नंबर 21 के तीसरे पन्ने पर साफ साफ लिखा हुआ है। अगर आप सब कद्दू की सब्जी का सेवन करते हैं तो धन का जो आवागमन आपके घर में हो रहा है वह बहुत तेज होता है। जिसका मतलब यह है कि अगर आप लोग दुकान चलाते हैं, व्यापार करते हैं, तो दोस्तों कद्दू की सब्जी का सेवन करने से आपके जीवन में कस्टमर की भरमार लग जाती है, ग्राहकों की संख्या बढ़ जाती है, आपको आर्डर भारी मात्रा में मिलने लग जाते हैं एवं आपके घर में जो धन का आवागमन है वो तेज हो जाता है। तो हो सके तो कद्दू की सब्जी का सेवन आप लोग बुधवार को कीजिएगा, यह बहुत शुभ माना गया है वनस्पति ज्ञान के हिसाब से। दोस्तों, तीसरी सब्जी के बारे में जो हम आपको बताने आ रहे हैं वो बहुत कम लोग जानते होंगे। मंगोरी की सब्जी। दोस्तों, मंगोरी की सब्जी को प्रोटीन का घर माना जाता है। इसमें सत्रह तरीके के विटामिन एवं प्रोटीन पाए जाते हैं। मंगोरी की सब्जी को ना ही सिर्फ पौष्टिकता का भंडार माना गया है, परंतु शास्त्रों के हिसाब से मंगोरी के पेड़ में भगवान विष्णु जी का वास माना जाता है। मंगोरी का पेड़ जो होता है वो बहुत शुभ पेड़ माना जाता है। ये बहुत कम जगह उगता है और दोस्तों भगवान विष्णु जी साक्षात इसमें वास भी करते हैं। आपको अगर नहीं पता है तो बता दे, मंगोड़ी की सब्जी का सेवन सिर्फ और सिर्फ आपको बृहस्पतिवार को करना है, क्योंकि बृहस्पतिवार का दिन सूर्य भगवान जी का और भगवान विष्णु जी का दिन माना जाता है। मंगोड़ी की सब्जी का सेवन करने पर आपका सूर्य ग्रह बहुत मजबूत होता है, जिसका मतलब यह है कि आपके जीवन में जो नौ ग्रह हैं वो हमेशा आपका साथ देंगे और भगवान विष्णु जी का जिसको भी आशीर्वाद मिल जाता है उसके जीवन में आकस्मिक रुपये की प्राप्ति होती है। आकस्मिक मतलब एकदम से आपके पास कहीं से रुपए आ जाएगा, या आप नौकरी कर रहे हैं तो आपका प्रमोशन हो जाएगा, आप नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी नौकरी लग जाएगा। दोस्तों, आपको नहीं पता है तो बता दे, हिंदू पुराणों के हिसाब से मां लक्ष्मी के हाथ में होता है धन देना और किसको कितना धन देना है वो भगवान विष्णु जी के हाथ में होता है। तो बृहस्पतिवार को आप लोग मंगोड़ी की सब्जी का सेवन जरूर करें। दोस्तों, अब जो चौथी सब्जी के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं वो सब्जियों में प्रयोग होने वाली पत्ती है, जिसका मतलब है कड़ी पत्ते का आपको प्रयोग करना होगा। कड़ी पत्ता आपके जीवन में अगर आप लोग इस्तेमाल करते हैं तो वनस्पति शास्त्र के और वनस्पति ज्ञान के अध्याय नंबर 21 में साफ-साफ लिखा हुआ है, जो भी कड़ी पत्ते का इस्तेमाल करता है उसके जीवन में अगर शत्रु है और शत्रु उसका नुकसान करना चाहते हैं, वो कभी भी उसका नुकसान नहीं कर पाएंगे। अगर कोई भी शत्रु आपके पीछे पड़ा हुआ है, वो आपका विनाश करना चाहता है तो उसका उल्टा विनाश हो जाएगा। माना जाता है कड़ी पत्ता लोगों के ऊपर से ऐसे काल को हटा देता है जिनके ऊपर बहुत ज्यादा परेशानियां चल रही हैं। मतलब माना यह भी गया है कि कड़ी पत्ते का जो पेड़ होता है उसमें भगवान भोलेनाथ जी भी वास करते हैं और अगर आप लोग कड़ी पत्ते का सेवन करते हैं तो आपके जीवन में भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलता है, जिसका मतलब है कि काल भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। दोस्तों, ये सारी बातें आपको वनस्पति ज्ञान के अध्याय नंबर 21 में मिल जाएंगी। आप खुद चाहे तो वनस्पति शास्त्र और वनस्पति ज्ञान को पढ़ सकते हैं। ये सारी बातें आपको गूगल पर बड़े आराम से मिल जाएंगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट में अपने विचार जरूर रखें।